विनाश काले विपरीत बुद्धि, ये कराची बोर्ड वालों के लिए अब कोई नई बात नहीं रह गई। दोस्तों, जब से Adipurush का टीजर देखा हूँ तब से वास्तविकता में काफ़ी दुखी हूँ, काफ़ी हैरान हूँ, क्योंकि जो हिंदू अपने संस्कृत को नहीं जानते उनको यह कराची बोर्ड की बनाई गई Adipurush फिल्म बहुत गुमराह करेगी। इस फिल्म की चर्चा हुई थी जब ये फिल्म बन रही थी, इसके क्लू आने शुरू हुए थे कि Adipurush फिल्म बन रही है, भगवान श्री प्रभु राम को बड़े पर्दे पर दिखाया जाएगा, तो मन में लालसा थी कि इतिहास को निचोड़ कर दिखाया जाएगा, इतिहास की सच्ची घटना को दिखाया जाएगा, हिंदुओं की उस गलतफहमी को दूर करेगी जो हिंदुओं के मन में होती है अपने संस्कृत को लेकर, अपने इतिहास को लेकर, जो उन्होंने पिक्चरों में देखकर, कराची बोर्ड में देखकर भरम जाल में फंस चुके हैं। लेकिन ऐसा कुछ हो, इस फिल्म में एक भी परसेंट ऐसा कुछ नहीं दिखाया गया। कुल मिलाकर यही कहूँगा, खोदा पहाड़ निकला चूहिया। जा रहा है कि इस फिल्म को बनाने में 500 करोड़ का बजट लगा है, 500 करोड़ रुपए इसमें लगे हैं। अब समझ में नहीं आ रहा कि कार्टून, एक कार्टून बनाने में 500 करोड़ रुपए कैसे लग गए। इसमें रावण का रोल देखो, रावण को देखकर तैमूर और औरंगजेब वाली फीलिंग आ रही, और हनुमान को देखकर मौलाना वाली। प्रभु श्री राम के रोल में अधेड़ उम्र के दिखने वाले Prabhas को लेने की क्या जरूरत थी। ऊपर से उसमें वीएफएक्स की मदद से फर्जी बॉडी चिपका दिया, सिक्स पैक ऐब दिखाए जा रहे प्रभु राम के। इसके अलावा प्रभु श्री राम के रोल में Prabhas एकदम थके हुए दिख रहे, वृद्ध जैसे दिख रहे हैं, सुस्त नजर आ रहे हैं, और कहीं-कहीं इतना ज़्यादा एंग्री यंग मैन लग रहे हैं कि जो प्रभु श्री राम के रोल को एकदम नकारता है। कि किरदार को निभाने वालों को एकदम शांत होना चाहिए था, तरोताजगी से भरा हुआ होना चाहिए था। रावण जैसे प्रमुख किरदार को, रावण जैसे प्रमुख किरदार को इन्होंने छपरी बना दिया, क्योंकि रावण कम तैमूर औरंगजेब लग रहा है। बालों में लाइन की गई है और दाढ़ी को आप लोग देख ही सकते हैं कैसे एकदम पूरा का पूरा मौलाना वाला लुक दिया गया है। हनुमान जी के रोल का एक भी परसेंट असली सच नहीं लग रहा है। रावण एक तपस्वी ज्ञानी महापुरुष था, लेकिन ये लोग जब बना रहे थे, ये लोग जब सोच रहे थे इस किरदार को, उस वक्त इन लोगों का दिमाग घुटनों में भी नहीं था, वहां से भी निकल कर घास चरने गया था। सालों Ramayana कोई मस्ती मजाक कथा कहानी वाला विषय नहीं है। जैसा मन किया वैसा तुम कार्टून बना दिया। इस फिल्म का बॉयकॉट नहीं होना चाहिए। सरकार को चाहिए, इस पर सरकार को एक्शन लेना चाहिए, बॉयकॉट नहीं करना चाहिए। सरकार तुरंत प्रभाव से इस पर एक्शन ले और जो आस्था के ऊपर खिलवाड़ किया गया है इसको देखते हुए इस पर बैन लगाना चाहिए। Ramayana हिंदुओं का पवित्र ग्रंथ है, अगर उस पर फिल्म बनानी ही है, फिल्म बनानी है तो थोड़ा सोच समझ कर विचार कर कर बनाओ, थोड़ा गंभीरता से बनाओ, उसके बारे में रिसर्च करो। जानते तो होगे नहीं क्योंकि उसे मतलब तो है नहीं तुमको। तुम लोग समय के साथ बदलना चाहते हो। बॉयकॉट जब से शुरू हुआ तब से तुम लोग हिंदुओं का आड़ लेना चालू कर चुके हो कि उनकी आड़ में पैसे कमाते जाओ। आगे जो रोल कर रही हैं कृति सेनन, जो सीता का रोल कर रही है, वो एकदम रिफ्रेशिंग लग रहा है। रिलेट करना ही मुश्किल है कि माँ सीता का रोल का उसमें एक परसेंट भी कोई है, कुछ है, रिलेट ही नहीं कर सकते आप। Ramayana को नहीं पढ़े हैं, नहीं देखे हैं, कभी नहीं जानते हैं, वो तुरंत समझ लेंगे सीता माँ का रोल, उनका चरित्र उसी से जज करने लगेंगे। ये फिल्म गुमराह करेगी। वैसे दोस्तों गुस्सा हमें Prabhas हो गए, कृति सेनन, Saif Ali Khan, इन पर नहीं उतारना चाहिए, क्योंकि ये एक एक्टर हैं और इनको सिर्फ अपने फीस से मतलब होती है। इस फिल्म का, इस हमारे ग्रंथ का खिलवाड़ करने वाला इसका डायरेक्टर है Om Raut, असली विलेन वही है, ये लोग तो कलाकार हैं। लास्ट में यही कहूँगा, ऐसे धार्मिक मुद्दों पर अगर कोई फिल्म बनाकर बड़े पर्दे पर लाकर अगर कोई न्याय कर सकता है तो वो हैं एस एस राजामौली, क्योंकि उनकी फिल्म ज़्यादातर प्रोपेगेंडा से प्रभावित नहीं होती, वह सच को दिखाने का पूरा प्रयास करते हैं। अब आप सोचो, Prabhas जिनका एक बड़ा नाम है, साउथ इंडियन में बहुत बड़ा नाम है, अब तो बॉलीवुड में भी नाम है, उन्होंने जो प्यार इज्जत कमाई है बाहुबली से, वो सब इस फिल्म के ज़रिए, इस फिल्म, इस किरदार के ज़रिए सब कुछ गंवा देंगे। उनको प्रभु श्री राम के बारे में पता था कि नहीं था, लेकिन इस कैरेक्टर को चूज करने से पहले, इस फिल्म को साइन करने के पहले एक बार ज़रूर उनको पता लगाना चाहिए था कि प्रभु राम का किरदार कैसा होना चाहिए, क्योंकि एक बार इज्जत गई तो फिर वापस नहीं आने वाली। बोलीवुडियो के साथ यही है, उनका अब कुछ नहीं होने वाला। तो साउथ, अब ये साउथ इंडियन एक्टरों को भी लेकर कुछ ऐसा ही उनको भी बर्बाद करने में लगे हुए हैं। तो दोस्तों आपका क्या कहना है? टीजर आपने देखा, क्या खिलवाड़ हुआ है, कैसे हुआ है, आपका क्या कहना है, आपको कैसा लगा? अच्छा तो बिल्कुल नहीं होगा लगा होगा जहाँ तक मैं जानता हूँ। तो आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं पूरी वीडियो के बारे में आपका क्या सोचना है, कमेंट करके बताइए। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर सकते हैं, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए, हो सके तो वीडियो शेयर भी कर सकते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thanks for watching, bye bye.